राजगढ़ लोकसभा सीट पर एक बार फिर भाजपा प्रत्याशी रोडमल नागर ने जीत का परचम लहराया है, जहां उन्होंने कांग्रेस की मोना सुल्तानी को करारा शिकस्त देते हुए करीब सवा चार लाख मतों से हराया है। वहीं भाजपा की जीत पर कार्यकर्ताओं ने जुलूस निकालते हुए जमकर जश्न मनाया।
राजगढ़ में गुरुवार को लोकसभा चुनाव की मतगणना की शुरुआत में ही भाजपा के रोडमल नागर ने जीत का सिलसिला बैलेट पेपर से शुरू किया, जो आखिरी राउंड तक बरकरार रखा। पूरी मतगणना के बाद रोडमल नागर ने राजगढ़ में अपनी जीत का इतिहास रच दिया, जहां पहली बार में वे लगातार भाजपा के सांसद बने। न सिर्फ राजगढ़ लोकसभा के लिए बल्कि प्रदेश की सबसे बड़ी जीत में अपना नाम शामिल किया। वहीं कांग्रेसी प्रत्याशी मस्तानी की जीत के मतों को भी पार नहीं कर पाई। मतगणना के दौरान खास बात तो यह है कि नागर न सिर्फ विधानसभा सारंगपुर बल्कि कांग्रेस के गढ़ कहे जाने वाले राघोगढ़, चाचौड़ा, खिलचीपुर से भी बड़े अंतर से जीते। जिला निर्वाचन अधिकारी निधि निवेदिता ने प्रमाण पत्र सौंपते हुए शुभकामनाएं दी। राजगढ़ में रोडमल नागर की ऐतिहासिक जीत के बाद भाजपा कार्यालय में ढोल पर कार्यकर्ता जमकर थिरके।
इधर मत हो, उधर ही हो। उधर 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 उधर। अरे इधर नहीं। भाई साहब थोड़ा सा पीछे। भाई साहब ऐसे हुई।
भारत माता की जय, भारत माता की जय, जय जय श्री राम। गौरतलब है कि राजगढ़ लोकसभा सीट को पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह का गढ़ माना जाता है, लेकिन पीएम मोदी की सुनामी में खुद दिग्विजय सिंह अपनी लोकसभा सीट को नहीं बचा पाए, जहां उनको साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने करारी मात दी। राजगढ़ से ओम प्रकाश गुप्ता की रिपोर्ट।